नकाब बदलना, चेहरे नहीं। थर्ड अंपायर नजर रखेगा।
इस रोमांटिक सिटी में तीन लोगों की गुंजाइश नहीं है।
सेलर, बायर और उनको जोड़ने वाला ब्रिज होता है। ये डील करता है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के साथ।
तो दोस्तों, बॉलीवुड की एक और ज़बरदस्त एक्शन से भरपूर धमाकेदार फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है panther. तो दोस्तों, इस ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को शाहरुख खान द किंग देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इस फिल्म से जुड़ी मैं आपको तमाम अपडेट से आगाह करने वाली हूँ कि फिल्म की कहानी क्या होगी, फिल्म की स्टोरी लाइन से लेकर फिल्म की रिलीज़ डेट तक सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना पड़ेगा। तो दोस्तों, फिल्म panther का ज़बरदस्त एक्शन से भरपूर ट्रेलर रिलीज़ कर दिया गया है, जिसमें मेन रोल में यानी हीरो के रोल में तो शाहरुख खान देखने को मिलेंगे, लेकिन इनके साथ साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में बॉलीवुड की सुपरस्टार दीपिका पादुकोण देखने को मिलेगी और ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है। तो दोस्तों, अगर इस फिल्म की कहानी की बात की जाए तो फिल्म पठान में शाहरुख खान और दीपिका की जोड़ी को लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था और उनकी फिल्में और उनकी जोड़ी को लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, इसलिए panther में भी इन दोनों को ही लीड रोल में रखने का फैसला किया गया है। और फिल्म में शाहरुख खान का रोल कहा गया है कि नेगेटिव होगा, यानी नेगेटिव रोल में होंगे। जैसे कि हीरो एक पॉजिटिव रोल में भी होता है, लेकिन साथ साथ विलन का रोल भी अदा कर रहा होता है, जैसे कि डॉन शाहरुख खान की फेमस मूवी है, उस किस्म का ही कुछ रोल आप लोगों को panther में शाहरुख खान का देखने को मिलेगा। और अब की बार इस फिल्म में एक्शन बहुत ज़्यादा डबल होने वाला है। और दोस्तों, अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के सबसे बड़े और जाने माने डायरेक्टर, जिनकी तमाम फिल्में ही हिट होती हैं, लोकेश कनगराज ने डायरेक्ट किया है। और दोस्तों, अगर आपको इस फिल्म के बजट के बारे में बताते चलें तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखने का कहा गया है, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा फाइट सीन और बहुत ज़बरदस्त किस्म के एक्शन होंगे, तो इसलिए कहा गया है कि फिल्म का बजट 600 से करोड़ से भी क्रॉस कर सकता है। तो दोस्तों, अगर अब बात की जाए इस ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की रिलीज़ डेट की, तो इस फिल्म के बारे में कहा गया है कि इस फिल्म को इसी साल अप्रैल 2024 में रिलीज़ किया जाएगा। इससे पहले जो अपडेट आई थी उसके मुताबिक कहा गया था कि ये फिल्म 2024 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाएगी, लेकिन बाद में इसकी प्रोडक्शन के कुछ काम की वजह से इस फिल्म के बारे में जो अब अपडेट आई है उसके बारे में इसको कहा गया है कि अप्रैल 2024 तक ही रिलीज़ किया जाएगा, उससे पहले रिलीज़ नहीं किया गया। लेकिन इसकी फाइनल डेट क्या होगी, अप्रैल की कौन सी तारीख को रिलीज़ किया जाएगा, वो अब तक नहीं बताया गया। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।